जय हिंद class. A very warm welcome to all of you. This is Divyanshu Pandey, faculty of GK at SSB Crack Exam. आज की डेट आपकी 30 April है और आप सभी जान रहे हो कि ये मंथ आप आज का एंड हो भी जाएगा और इसी मंथ के एंड होते ही हम सभी आज की इस क्लास में अप्रैल मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट डिफेंस से रिलेटेड इवेंट्स आकर हुए हैं उनको वन बाय वन हम कवर करेंगे। साथ ही साथ उनसे रिलेटेड जितने टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी को हम लास्ट क्लास के एंड पे कवर करेंगे। तो फटाफट लगातार आप सभी इस क्लास से लाइव जुड़ते जाइए जिससे कि आप अपनी तैयारी भी बेहतर कर सकें और अच्छे से अच्छा और बेहतर से बेहतर अपनी तैयारी को करके अपने आने वाले एग्जाम में आ, अच्छा स्कोर कर पाएं। तो एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद। लगातार बच्चों जुड़ते जाइए, क्लास को लाइक शेयर दे दीजिए जिससे कि हम अच्छे तरीके से आज की इस क्लास को रन कर सकें। और इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। और जैसा कि आप सभी जानते हो कि SSB Crack Exam is the India's number one e-learning portal where we provide the facility of video lectures in our app, daily live classes. We also give to you study plans and study notes, जिससे कि आप एक पैटर्न में रह के टाइम लिमिट में एक अच्छी तैयारी कर पाओ। साथ ही साथ हम अपने ऐप पर मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाते हैं जिससे कि आप एक ऑल इंडिया अपनी रैंक एनालिसिस कवर कर पाओ। ऑफलाइन एक्सेस हम अपने डॉक्यूमेंट्स और वीडियोस के आपको प्रोवाइड करते रहते हैं जिससे कि आप घर बैठे 24/7 आवर पढ़ाई कर सको और हमारे सिलेबस अप टू डेट रहते हैं। These are the courses which are providing by the SSB Crack Exam like SSB Interview Online Course, NDA, CDS, MNS, AFCAT, Territorial Army, ACC, CAPF, AFCAT and many others. Bundles and test series of all the courses are available, जहां पर आप एक थोरोली प्रिपरेशन सभी कोर्सेज की कर पाएंगे जिस कोर्स में भी आपको इनरोल होना है। साथ ही साथ जब आपका एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए तो आप टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो और प्राइस बड़ी ही अफोर्डेबल है ना, सभी आप अफोर्ड कर पाओगे और एक बेहतर इंस्टीट्यूशन से, सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूट से आप अच्छी तैयारी करके अपने आने वाले एग्जाम में स्कोर कर पाओगे। इस क्लास की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप सभी हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप हमारे ब्लॉग और टेलीग्राम चैनल पर भी विजिट कर सकते हैं, वहां पर भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा।
ऐसे बच्चे जो हमारे कोर्सेज को लेकर काफ़ी इंटरेस्टेड हैं, हमारे कोर्सेज में इनरोल होना चाहते हैं, उन सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप सभी इस वॉरियर टेन कोड का यूज़ करिए, जहां पर आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलेगा। तो ये थी आपके ऐप से रिलेटेड, हमारे कोर्सेज से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स और उनकी बातें। अब शुरुआत करते हैं आज की क्लास की, और सबसे पहले हम हमेशा शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चन ऑफ द डे के साथ। So today's question of the day is, यानी कि कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि you have to identify the force, और कल बहुत सारे बच्चों ने आंसर भी इसका दिया था। एक बार फिर से मैं चाहता हूं कि आप सभी लगातार कमेंट करते जाइए और अपना आंसर कमेंट बॉक्स में मुझको बताते जाइए। चलिए, सभी को गुड मॉर्निंग, लगातार बच्चों जुड़िए, ओके। और आज की बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है आपकी। चलिए, सभी के आंसर्स भी आ गए हैं। And the right answer of this question is it is a United Nations peace keeping force. आप सभी जानते हो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद से 1948, 1945 में यूनाइटेड नेशंस की इस्टेब्लिशमेंट की गई और उन्होंने अपना एक 77 साल पुराना, यानी कि अब से 77 साल पहले 45 में United Nations peace peace keeping force बनाई। ऐसे हमारे विश्व के इलाके जहां पर इनस्टेबिलिटी रहा करती है वहां पर इन ट्रूप्स की डिप्लॉयमेंट होती है। ये ट्रूप्स में से जितने भी जवान होते हैं वो विश्व के सभी देशों से लिए जाते हैं और वो सर्व भी किया करते हैं। जैसा कि मैंने बताया 1945 में 77 इयर्स पहले ये आए थे और अंडर सेक्रेटरी जनरल आपके पीस कीपिंग फोर्स के हैं जीन पीरे लैरोइक्स। एक्टिव पर्सनल इसमें आपके टोटल डेढ़ लाख हैं और इनका बजट अगर हम देखें तो 6.7 बिलियन यूएस डॉलर का रहता है। तो ये थी आपकी United Nations peace keeping force, जिसमें सबसे ज्यादा अगर हम सोल्जर्स का कंट्रीब्यूशन देखें तो वो भारत देश से रहता है। पहला हमारा इवेंट है Indian air force chopper deployed to douse blaze at Sariska tiger reserve. आप सभी जानते हो कि सरिस्का टाइगर रिजर्व में, जो कि राजस्थान आ, आपके अलवर नीलगिरी ना अलवर में आपका स्थित है, अरावली हिल्स में, वहां पर अभी आग लग गई थी और इंडियन एयरफोर्स ने वहां पर आग बुझाने के लिए आपके दो एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर्स को वहां पे डिप्लॉय भी किया था। अगर हम सरिस्का टाइगर रिजर्व की बात करें, क्योंकि अभी ये आपका काफी न्यूज में भी रहा था और हर एग्जाम में, सिर्फ डिफेंस में नहीं बाकी हर एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Sariska tiger reserve is located in the Aravalli hills.
and forms the Alwar district of the Rajasthan. ये आपका जो रिजर्व है वो रॉयल बंगाल टाइगर के लिए और अपने फ्लोरा फौना के लिए काफी रिच भी माना जाता है। इसके अलावा 1955 में ये आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना था और 1978 में आपका ये टाइगर रिजर्व बना प्रोजेक्ट टाइगर के तहत। यहीं पर आपका कांकरावाड़ी फोर्ट है जहां पर अकबर ने अपने भाई दारा शिकोह को भी जो है कैद में रखा था। तो ये सभी बातें आप याद करे रहिए क्योंकि मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज करवा रहा हूं। और अगर हम यहाँ पे एक फेमस मंदिर की बात करें तो यहाँ पर एक फेमस मंदिर है लॉर्ड हनुमान की ना, पंदुओपोल में, जो कि आपके पांडवा से रिलेटेड है। तो ये थे आपके सरिस्का टाइगर रिजर्व में जो आग लगी थी उससे रिलेटेड खबर। नेक्स्ट हमारा है vice admiral Sanjay Mahendru assume charge as deputy chief of naval staff. आप सभी जानते हो ना कि deputy chief of naval staff बड़ी इंपॉर्टेंट पद होता है और हमारे नेवी का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पद माना जाता है। उस पर हमारे अति विशिष्ट सेवा मेडल, नौसेना मेडल, वाइस एडमिरल संजय महेंद्रू को जो है आपका रखा गया है और उन्होंने थर्टी फर्स्ट मार्च को ही अपना पदभार ग्रहण किया था। वाइस एडमिरल संजय महेंद्रू आपके NDA खड़गवासला से पढ़कर आए हैं और ये 1985 बैच से रिलेटेड हैं और इन्होंने इंडियन नेवी में सबमरीन और नेविगेशन में स्पेशलाइजेशन लिया हुआ है। इन्होंने आपके वाइस एडमिरल रवनीत सिंह को जो है, जो रिटायर हो गए थे थर्टी फर्स्ट मार्च को, उनकी जगह ली है। नेक्स्ट इवेंट हमारा vice admiral Ajay Kochhar new commandant of NDA. आप सभी जानते हो कि NDA is a tri services training command of India, जो कि आपके महाराष्ट्र के पुणे के खड़गवासला में लोकेटेड है। अब उनके नए कमांडेंट कौन बन गए हैं? आपके वाइस एडमिरल अजय कोचर बन गए हैं और उन्होंने फर्स्ट ऑफ April 2022 को ये अपना पदभार संभाला है। 1988 बैच, 88 बैच के ये ऑफिसर हैं और इन्होंने आपके डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज जो कि तमिलनाडु के वेलिंगटन में है वहां से ग्रेजुएट हैं। नेवल वॉर कॉलेज से पढ़े हुए हैं। Mumbai royal college of defence study and United Kingdom से ये पढ़े हैं, यानी कि काफी लंबा इनको अनुभव रहा है और इस कारण से इनको कमांडेंट बनाया गया है। Next event, army medical corps celebrates its 258th raising day, यानी कि अभी हमारे इंडियन आर्मी की जो सबसे इंपॉर्टेंट रेजिमेंट है आर्मी मेडिकल कोर, उनके द्वारा अपना 258th रेजिंग डे आपका मनाया गया। और आप सभी जानते हो कि इनका मोटो क्या है, सर्वे भवन्तु सुखिना। Okay, that is let all be free from disability and the diseases.
और अगर हम एएमसी की बात करें तो एएमसी जो कोर होती है हमारी सेना की, भारतीय थल सेना की, वो यूनाइटेड पीस कीपिंग फोर्स में भी सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट करती है। साथ ही साथ सियाचिन ग्लेशियर में और भारत में, भारत के साथ हमारे पड़ोसियों के जितने भी युद्ध हुए हैं उनमें सबसे बड़ी भूमिका आपकी एएमसी ही निभाती है। साथ ही साथ इस बार की जो आपकी एएमसी की रेजिंग डे मनाई गई थी उसमें डीजीएफए एएफएमएस के द्वारा, यानी कि director general arm forces medical services के द्वारा आपका एक बाइक रैली निकाली गई, जिसमें ये बताना था कि जितने भी डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक्स हैं, उनको एक बेहतर ट्रिब्यूट देना। Next event, 108th birth anniversary of field marshal S H F J Manekshaw. हम सबके सबसे फेवरेट अगर लीडर माने जाते हैं तो वो है आपके मानेकशॉ, और इनकी थर्ड ऑफ April 1914 को जो है बर्थ एनिवर्सरी होती है, और इस बार 2022 में इनकी 108th बर्थ एनिवर्सरी थी। ये हमारे इंडियन आर्मी के चीफ भी रहे हैं। साथ ही साथ ये भारत के ऐसे पहले ऑफिसर रहे हैं जिनको फील्ड मार्शल बनाया गया है। इनका जन्म थर्ड ऑफ April 1914 को अमृतसर में हुआ था, अनडिवाइडेड इंडिया में। और अगर हम देखें तो 1932 में इन्होंने जो आपकी आर्मी ज्वाइन कर ली थी, ठीक है, इंडियन मिलिट्री एकेडमी। वैसे तो इनके पिताजी इनको डॉक्टर बनाना चाहते थे, लेकिन इनके हाथ में सिरिंज की जगह ए के फोर्टी सेवन आ गई थी। भारत के सबसे बेहतरीन कमांडर आपके मानेकशॉ माने जाते हैं। आपके इन्होंने वर्ल्ड वॉर सेकंड में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और तब इनको 7 गोलियां लगी थी। 5 गोली तो इनके सीधा पेट पे लगी थी और इन्होंने अपने इंटरव्यू में भी बताया था। साथ ही साथ इनको जो है पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है और 1973 में इनको फील्ड मार्शल भारत का बनाया गया था। ओके, और अगर मैं इनका सबसे बेहतरीन कोट आपको एक बार फिर से बताऊं तो इन्होंने क्या कहा था, A yes man is a very dangerous man. He is a menace. He will go very far. He or she can become minister, a secretary or a field marshal, but he or she can never be become a leader, nor ever be respected. He will be used by his superiors, disliked by his colleagues and despised by his subordinates. So discard the yes man. यानी कि a yes man is a very dangerous man. उन्होंने ये कहा था कि यानी कि अगर आप कहीं पर काम कर रहे हैं, हाँ में हाँ ना मिलाते रहिए, आप अपने नॉलेज से, अपने इंटेलिजेंस से हर चीज़ों को देखिए, जहाँ पर सही लगे वहाँ पर यस करिए, जहाँ पर नहीं लगे तो वहाँ पे आप मुखर होकर कहिए भी ना। दूसरे को खुश करने के चक्कर में रहेंगे तो आप बड़ी-बड़ी पोस्ट तो पा लेंगे, लेकिन आप कभी एक ट्रू लीडर कभी नहीं बन पाएंगे और आपकी रिस्पेक्ट आपके सब ऑर्डिनेट्स कभी नहीं करेंगे और साथ ही साथ आप अपने देश के लिए एक दीमक की भांति रहेंगे।
Next event exercise Jwala Tarani. तो देखिए अभी हमारे ब्लैक मेक ब्रिगेड जो कि डेजर्ट कोर है ना इंडियन आर्मी की, उनके द्वारा एक्सरसाइज ज्वाला तरणी अभी कंडक्ट की गई थी जैसलमेर में, जिसमें future ready first world army ना का एक एम रखा गया और उन्होंने इस एक्सरसाइज को आपके हमारे राजस्थान की तरफ किया, जहां पर सबसे ज्यादा आपकी मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री ने पार्टिसिपेट किया था, जिससे कि हम ये देख सकें कि अलग-अलग टेरेन में हमारी इंडियन आर्मी कितने बेहतर तरीके से ऑपरेट कर सकती है। तो exercise Jwala Tarani, it is a type of a domestic exercise conducted by the desert corps of Indian army in the Jaisalmer, Rajasthan. Next, mechanised infantry raising day. तो देखिए मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिंग डे भी अभी आपकी, आ, थर्ड फोर्थ अप्रैल को मनाई गई थी, जहां पर हमारे जो सी ओ एस हैं उन्होंने बधाई दी। मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिंग डे हर साल आपका सेकेंड अप्रैल को मनाया जाता है। और अगर हम बात करें इनके रेजिमेंटल सेंटर की, तो अहमदनगर महाराष्ट्र में इनका रेजिमेंटल सेंटर है। मोटो इनका वेलर एंड फेथ और वॉर क्राई क्या है बच्चों, बोलो भारत माता की जय। एक बार आप सभी पूरे कमेंट बॉक्स को भारत माता की जय के नारे के साथ, युद्ध घोष के साथ भरने का कोशिश करिए, जिससे कि हम एक ट्रिब्यूट अपने मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री को दे पाएं। लगातार बच्चों कमेंट करते रहिए और इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट इवेंट पे बढ़ते हैं, एक्सरसाइज वरुण 2022 कल्मिनेटेड। तो देखिए थर्ड ऑफ अप्रैल को इंडियन नेवी की एक्सरसाइज वरुण, वरुण आप सभी जानते हो कि भारत और फ्रांस के बीच में कंडक्ट की जाती है और उसका ट्वेंटीथ एडिशन इस साल भारत में गोवा, यानी कि आपके दो फेज हुआ था इसका, सी फेज और आपका harbour phase. Harbour phase Goa की तरफ और आपका सी फेज आपका अरबियन सी में इसको कंडक्ट करवाया गया, जहां पर दोनों देशों की नौसेनाओं ने पार्टिसिपेट भी किया। तो आप सभी जितने बच्चे बैठे हैं मुझे सुन रहे हैं, अपने कॉपी पेन को लेकर साथ बैठे रहा करिए, जिससे कि आप एक शॉर्ट नोट्स बना सकें। इस आपके एक्सरसाइज में भारत की तरफ से हमारी मिसाइल डिस्ट्रॉयर आईएनएस चेन्नई ने पार्टिसिपेट किया। वहीं हमारे हेलीकॉप्टर सी किंग एम के फोर्टी टू बी, जिसको हमने आपके ब्रिटेन से खरीदा हुआ है, उसने भी पार्टिसिपेट किया। हमारे पेट्रोल मैरीटाइम एयरक्राफ्ट जिसका नाम आपका पोसाइडन एट आई है, उसने भी इस आपके वरुण एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। और इस बार का ये कौन सा एडिशन था? इस बार का ये आपका ट्वेंटीथ एडिशन था, जो कि कहाँ पे हुआ? आपके गोवा में हुआ। इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट इवेंट आपका इंटरनेशनल इवेंट है, ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस, जिनको हम क्या कहते हैं, ऑकस कहते हैं ना।
अभी 2020 में इनकी नई ग्रुपिंग बनी है। अब ये आपके तीनों मुल्क मिलकर हाइपरसोनिक मिसाइल्स बनाएंगे। अब क्यों बनाएंगे? तो सबसे बड़ा कारण क्या है आपका, यूक्रेन रशिया का वॉर है, क्योंकि रशिया के पास जो जिस टाइप की मिसाइल्स हैं उनका तोड़ पूरी दुनिया के पास नहीं है, चाहे वो न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल सैरमेट हो या फिर आपके कोई भी हाइपरसोनिक मिसाइल हो, ना उसको कोई रडार पकड़ सकता है, ना ही अगर आप रडार पे उसको डिटेक्ट भी अगर कर लेते हैं किसी तरीके से तो आप उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएंगे। इसलिए ये तीनों देश ने अब अपने बीच में एक सहयोग किया है, साझेदारी की है कि अब हम हाइपरसोनिक मिसाइल के टेक्नोलॉजी पर काम करेंगे और मिसाइल पर भी काम करेंगे और रडार सिस्टम भी पर भी काम करेंगे, ठीक है। और ये तीनों देश आप जानते हो कि नया इनका समूह बना हुआ है ऑकस, और ये देश जो है काफ़ी अग्रणी देश है, इंडस्ट्रियलाइज देश है और मिलिट्री में या फिर इकोनॉमी में काफ़ी बेहतर भी हैं। Next, India Kyrgyzstan joint special forces exercise concludes. तो देखिए इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में जो आपकी एक्सरसाइज होती है ना खंजर, उसको उसका नाइन्थ एडिशन अभी आपके 25 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक चला और ये हिमाचल प्रदेश के बाकलो में कंडक्ट हुआ। तो इस एक्सरसाइज को भी आपको पता रहना चाहिए। मेनली हमारी स्पेशल फोर्सेस इसमें आपका ऑपरेट करती हैं और ये इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में हर साल इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करवाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपका event, lieutenant general P S Minhas took over as the commandant of OTA Gaya. लगातार कमेंट करिए कि ओटीए गया में किसको किसको जाना है। वैसे तो जो आर्मी टेन प्लस टू वाली एंट्री होती है टीएस वाली ना, उनसे बच्चे जो है यहाँ पर जाते हैं और जितने भी आपके ग्रेजुएट्स होते हैं इंजीनियर बीटेक वाली एंट्री वाले, वो भी ओटीए गया में जाते हैं अपना प्रशिक्षण प्राप्त करने। और इसके नए कमांडेंट किसको बनाया गया है, लेफ्टिनेंट जनरल पीएस मिनहास को बनाया गया है और इन्होंने जो है अपना पदभार भी ग्रहण कर लिया है। अगला event Eastern Fleet golden jubilee celebration. तो देखिए सिक्स्थ और सेवेंथ अप्रैल को ईस्टर्न फ्लीट की गोल्डी गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन किया गया है, जिसका आपका सेमिनार की थीम रखी गई थी emerging challenges in eastern maritime theatre, future readiness of eastern fleet, और इसको इंडियन नेवी के द्वारा आपका कंडक्ट करवाया गया। और आप सभी जानते हो कि इंडियन नेवी की तीन आपकी मेन कमांड्स हैं, जिनमें ईस्टर्न कमांड आपकी कहाँ पे आती है, आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में आती है। ओके, As a part of a golden jubilee celebration, a documentary encapsulating the growth of the Eastern Fleet Formation 71 to its presentation position of eminence was also screened. ठीक है, यानी कि 1971 में ईस्टर्न नेवल कमांड का क्या रोल था उसको भी इसमें दर्शाया गया। और अब बात आती है आपकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज की, जिस जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखिए, INS Shivalik was adjudged as the best ship of the Eastern Fleet. और जब आपका ये सेमिनार सेलिब्रेशन कराया जा रहा तो उसमें अगर हम ईस्टर्न फ्लीट की सबसे बेस्ट शिप माने तो बेस्ट शिप आपकी सबसे अच्छी जहाज आईएनएस शिवालिक है। आईएनएस कदमत को बेस्ट कॉर्विटी का आपका पुरस्कार दिया गया। वहीं पे मोस्ट स्पिरिटेड शिप को जो है आईएनएस सतपुड़ा और कोरा को ये अवार्ड गया है। तो इन सभी को आप नोट डाउन कर लीजिए, आप इसको याद भी कर सकते हैं। Next event, Pinaka mark one first enhance Pinaka ADMR successfully flight tested. तो देखिए, पोखरण रेंज राजस्थान की तरफ हमारे डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने पोखरण, अ, पिनाका मार्क फर्स्ट का एक सफल सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है। पिनाका आप सभी जानते हो कि ये एमबीआरएल है, यानी कि multi barrel rocket launcher system है इंडियन आर्मी का, जिसको डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है। ये लगभग 30 से लेकर 90 किलोमीटर तक के एरिया को कवर करती है और 3 किलोमीटर के इलाके में ये पूरा जो है बर्बादी कर देती है। यानी कि मान लीजिए यहाँ से अगर मैं 40-50 किलोमीटर दूर मारूं और पूरे के पूरे रॉकेट वहां पर दाग दूं तो वहां का जो 3 किलोमीटर का इलाका रहेगा वो पूरा नेस्त नाबूद हो जाएगा। तो ये आपकी पिनाका मार्क 1 है। A total of 24 rockets were fired for different ranges during the last fortnight ना। तो इन्होंने बेहतर तरीके से अपने जितने भी ऑब्जेक्टिव्स हैं जहां पर इनको आ, अपना पिन पॉइंटेड निशाना लगाना था, इस आपकी मिसाइल के द्वारा किया गया है। Next, Indian Coast Guard commission first ALH advance light helicopter mark third squadron. तो आप सभी जानते हो कि हमारे हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर बनाए जाते हैं और उसका जो सबसे अभी लेटेस्ट वर्जन है मार्क थर्ड का, उसको हमारी इंडियन कोस्ट गार्ड में इंडक्ट भी करवा दिया गया है। ALH Mark third choppers are fitted with the modern surveillance radars and electro optical equipments, जो कि उसको लॉन्ग रेंज मैरीटाइम रिकनेसेंस की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है।
Four such helicopters are positioned at Bhubaneswar, covering the entire coast of Bengal and the Odisha. तो अगर हम ईस्टर्न आपके कमांड की तरफ देखें तो टोटल चार आपके हेलीकॉप्टर्स को डिप्लॉय किया गया है। अगला क्वेश्चन, अगला इवेंट आपका anti tank guided missile Helina successfully flight tested. तो आप सभी जानते हो कि, और क्वेश्चन काफी बार आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है, हेलीना आपका क्या है, ठीक है। So Helina is a type of a ATGM। क्या है बच्चों? ATGM है, यानी कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, जिसको हमारे defence research and development organisation के द्वारा डेवलप किया है। और इसका अभी जो है हमारे ध्रुव हेलीकॉप्टर से इसकी सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्टिंग 11 April 2022 को कंडक्ट करवाई गई है, जहां पर इसने काफी एक्यूरेट निशाना भी लगाया है। अगर हम इसका लैंड वर्जन देखें तो उसका नाम क्या रहता है? नाग। ओके, और हेलीना को हम और किस नाम से जानते हैं? इसको हेलीना कहते हैं, है, इसको हेलीना भी कहेंगे और आपका ध्रुवास्त्र भी कहेंगे। ध्रुवास्त्र क्यों कहेंगे? क्योंकि ये आपका ध्रुव हेलीकॉप्टर है ना बच्चों, और ध्रुव हेलीकॉप्टर से जिस मिसाइल का प्रक्षेपण किया जाता है उसको डीआरडीओ ने नाम दिया है आपका ध्रुवास्त्र, ठीक है। Next event, Chinook undertook the longest non stop helicopter sortie in India. तो चिनूक हेलीकॉप्टर जो कि आपका एक मिलिट्री यूटिलिटी ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है इंडियन एयरफोर्स का, उसने एक इतिहास रच दिया है और उसने आपका बिना रुके बिना थके आपकी सबसे लंबी फ्लाइट जो है कहां से कहां तक की ली है? चंडीगढ़ से लेकर आसाम के जोरहट में ली है, जो कि अब तक का सबसे बेहतर रिकॉर्ड है। और इस हेलीकॉप्टर ने आपका 1910 किलोमीटर की फेरी साढ़े सात घंटे में कवर की है, जो कि हमारे इंडियन एयरफोर्स के वेस्टर्न कमांड के द्वारा कंडक्ट किया गया है। और आप इसका पूरी पोजीशन देख सकते हैं, ये आपका चंडीगढ़ है और आसाम का आपका जोरहट का इलाका, जो कि टोटल 1910 किलोमीटर की दूरी पर है। और एक बार पूरी फ्यूलिंग करने पर ये आपके पूरा 1910 किलोमीटर का कवर एक साथ कवर कर सकता है। तो काफी बेहतर हेलीकॉप्टर है, इसको अमेरिका की बोइंग कंपनी के द्वारा बनाया गया है और भारत में ये अभी सेवा दे रहा है। नेक्स्ट इवेंट बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी संभावना है बच्चों आपके एग्जाम में। रशियन नेवल वॉरशिप सिंक्स, यानी कि रशिया की जो आपकी नेवल वॉरशिप थी जिसका नाम आपका मोस्कोवा था, उसको अब यूक्रेन के द्वारा ब्लैक सी में डुबा दिया गया है। तो ये काफी क्षति की बात है रशिया के लिए और it is a type of a missile guided destroyer, guided missile destroyer of the Russia, ठीक है, जिसका नाम आपका क्या है, मोस्कोवा है। रशिया का तो ये कहना था कि देखिए उसमें एक एक्सप्लोजन हो गया था, इस कारण से वो डूब गई, लेकिन मेन बात ये थी कि उसमें मिसाइल लगने के कारण ही वो डूबी है। एक महीने से भी ऊपर हो चुके हैं रशिया यूक्रेन के वॉर को होते हुए, और आप सभी जानते हो कि अगले महीने नाइन्थ मई को रशिया की जो है आपकी परेड होती है, ठीक है, जैसे हमारी रिपब्लिक डे परेड होती है उसी तरीके से रशिया की परेड होती है। और उसमें अब व्लादिमीर पुतिन ने ये कहा है कि अपने जनरल्स को आप सभी 9 मई तक एक बेहतर रिजल्ट हमको प्रोवाइड करें, जिससे कि हम नाइन्थ मई को जो है अपना जो हमारी एक आर्मी सेरेमनी होती है उसको हम बेहतर कर पाएँ। Next event, Sukhoi 30 mark first fired BrahMos missile. तो देखिए सुखोई से जो है आपका ब्रह्मोस मिसाइल की एक बार फिर से इस अप्रैल मंथ में टेस्ट फायर किया गया है। और आप सभी जानते हो कि ब्रह्मोस एक ऐसी मिसाइल है जिसको हमारे डीआरडीओ और रशिया के जॉइंट वेंचर से बनाया गया है। इसके अलावा उसी आपके दिन ब्रह्मोस मिसाइल को आपके guided missile destroyer INS Delhi से भी आपका लॉन्च किया गया और ये सफलतापूर्वक अपने एक टारगेट को डिस्ट्रॉय किया। ब्रह्मोस जैसा कि मैंने बताया रशिया और भारत का एक जॉइंट वेंचर है। BrahMos it is a type of a supersonic cruise missile जो कि आपके रॉकेट इंजन पर आधारित है, काफ़ी तेज चलती है। इसकी स्पीड 2.8 मैक से लेकर 3 मैक तक की है और विश्व के सबसे तेज चलने वाली क्रूज मिसाइल आपकी ब्रह्मोस मिसाइल ही है। इसका नाम भारत के ब्रह्मपुत्र नदी और रशिया के मस्कोवा नदी के संयुक्त मिश्रण से दिया गया है। Next event, launch of 6 Scorpion submarine Vagsheer. तो देखिए काफी बार मैंने इसको आपको कवर भी किया है, आपको पढ़ाया भी हुआ है। पी सेवेंटी फाइव प्रोजेक्ट जो कि भारत का 2008 से इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी, जिसमें स्कॉर्पियन क्लास की टोटल 6 सबमरीन्स को बनाया जाना था। उसके तहत भारत में जो है अब टोटल 6 सबमरीन्स का निर्माण कार्य पूरा हो गया है। और छठी आपकी जो सबमरीन है जिसका नाम वागसीर है, आईएनएस वागसीर, अब इसको ट्रायल पर भेज दिया गया है, यानी कि अब इस पे वर्क पूरा हो चुका है। ओके, और इसकी सेरेमनी अभी की गई थी जिसमें हमारे defence secretary, ministry of defence के defence secretary doctor Ajay Kumar गए हुए थे और उन्होंने इस आपके जहाज को, इस आपके नेवल शिप को जो है इंडियन नेवी को दिया है। अब माना यह जा रहा है कि इसी साल के अंत तक ये अपना ट्रायल पूरा करके हमारे इंडियन नेवी में जो है ठीक तरीके से कमीशन करवा ली जाएगी।
Next event, Russia Russia test nuclear capable missile that Putin calls world best. तो देखिए रशिया, आप सभी जानते हो कि डिफेंस के मामले में दुनिया का सबसे पावरफुल मुल्क है। इनकी इकोनॉमी भले ही अच्छी ना हो, और अभी जहीर सर ने भी आपको पढ़ाया होगा कि जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है उन्होंने अपनी एक इकोनॉमी की ग्रोथ रेट जारी की है जीडीपी की, जिसमें रशिया की जीडीपी माइनस एट पर चली गई है। लेकिन उसके बाद भी अगर हम देखें मिलिट्री लेवल पे तो सबसे मजबूत आपका राष्ट्र रशिया है, और रशिया ने अभी पूरे विश्व को एक आपका चेतावनी देने के लिए अपनी न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल, जिसका नाम आपका शारमेट है, उसको जो है अभी टेस्ट फायर किया है। अगर हम इसकी स्पेशलिटी की बात करें तो इस मिसाइल में आपका एक जो टाइप है super heavy intercontinental ballistic missile है, प्लेस ओरिजिन रशिया। अगर हम इसके भार की बात करें 208 मीट्रिक टन का है, एक दो या फिर 200 किलो का नहीं है, 208 मीट्रिक टन का है। अगर आपके ऊपर गिर जाए तो आप चटनी बन जाए। लेंथ साढ़े पैंतीस मीटर, स्पीड इसकी लगभग 21 मैक की है, यानी कि आपके हवा की रफ्तार, ध्वनि की रफ्तार से 20.7 गुना तेज चलती है, और इसकी ऑपरेशन रेंज आपकी 18,000 किलोमीटर की है। ओके, तो ये थी आपकी सरमेट मिसाइल, जिसको आ, अगर हम इसका रूपांतरण देखें तो इसको कहा जाता है शैतान ना, दुश्मनों के लिए शैतान मिसाइल। व्लादिमीर पुतिन है कि नहीं क्लास में? सुमित दत्ता, ओके वेलकम, ठीक है, अच्छे से पढ़िए सभी लोग। चलिए, व्लादिमीर पुतिन कहाँ है भाई? Next event, demonstration of electrical vehicles prelude to the induction in Indian army. तो देखिए अभी 22 अप्रैल को जो है राजनाथ सिंह के द्वारा जो है भारत में जितने भी टाटा मोटर्स के द्वारा आपके व्हीकल्स डेवलप किए गए हैं उनका इंडक्शन और उनका एक जो है आपका हम कह सकते हैं एग्जीबिशन करवाया गया। और हमारे आर्मी चीफ भी कह रहे हैं कि अब हमें सेना में क्या चाहिए, अब हमें सेना में जो है ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स चाहिए, क्योंकि अब हम उसका इंडक्शन काफ़ी तेज गति से करेंगे। और आप जानते हो कि जो हमारे फोसिल फ्यूल्स होते हैं जिसमें आपका पेट्रोल डीजल शामिल होता है, वो क्या है, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है, जो कि अब आप देखोगे तो 8 से 10 साल 2030 तक तो एकदम समाप्त हो जाएंगे। अब पूरा वर्ल्ड अपने आप को इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की तरफ शिफ्ट कर रहा है, और इसलिए इंडियन आर्मी का भी मानना है कि हमको भी जो है अपने आप को इस तरफ ले जाना है। और टाटा मोटर्स की तरफ से कार, बसेस, मोटरसाइकिल की कैटेगरी दी गई, जिसमें इंडियन आर्मी भी काफ़ी इच्छुक है कि हम जो है अब ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को ही बाई करेंगे।
Next event, world military expenditure report SIPRI. तो देखिए आप सभी सिपरी को जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, Stockholm International Peace Research Institute, जो कि एक स्वीडन की एक सबसे प्रतिष्ठित संस्था है, जो कि आपका मिलिट्री से रिलेटेड हर साल अपनी रिपोर्ट पब्लिश करती है। और उन्होंने इस बार कहा है कि वर्ल्ड का जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है वो आपका 2 ट्रिलियन यूएस डॉलर का रहा है। और अगर हम पिछले साल की तुलना में देखें या फिर 2 साल के कोविड काल में देखें तो काफ़ी तेज गति से पूरा विश्व जो है अपने डिफेंस पर खर्च भी कर रहा है। सबसे नंबर 1 पे आपका कौन है? डिफेंस एक्सपेंडिचर वाली कंपनी अमेरिका है। दूसरे नंबर पे आपका चाइना है और भारत की पोजीशन क्या है इस रैंकिंग में तीसरी है। तो इसको आपको जानना है, यहाँ से भी रिलेटेड क्वेश्चंस काफी मात्रा में आपके एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। SIPRI said that the total global military expenditure increased 0.7% in real terms 2021 और दो हज़ार एक सौ, दो हज़ार एक सौ तेरह बिलियन डॉलर को जो है इसने रीच कर लिया है। The five largest spenders in the year of 2021 are, पहले नंबर पे आपका अमेरिका, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे हमारा देश भारत, चौथे पे यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन और आपका पांचवें पे रशिया। ठीक है, ये पांच देश मिलकर पूरे विश्व का 62% मिलिट्री एक्सपेंडिचर पर कवर करते हैं। तो ये सभी डेटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। The report said the world military spending continued to grow in 21 और इस बार 2.1 ट्रिलियन डॉलर की रही है। अगर हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका अपने डिफेंस पर सबसे ज्यादा विश्व में 801 बिलियन डॉलर खर्च करता है। ठीक है, यानी कि भारत से आपका लगभग 8 गुना ज्यादा। ठीक है, और उन्होंने बढ़ाया भी है। इस बार रशिया ने भी अपना डिफेंस बजट को इंक्रीज किया है 2.9% और उनका कितना है 65.9 बिलियन डॉलर का है। अगर हम चाइना की बात कर लें जो कि वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट डिफेंस एक्सपेंडिचर वाला कंट्री है, तो उसने अपने डिफेंस पर 293 यूएस बिलियन डॉलर खर्च किया है और पिछले साल की तुलना में उन्होंने 4.7% का इजाफा किया है। भारत की बात करें तो भारत आपका 76.7 बिलियन यूएस डॉलर खर्च करता है। ठीक है, इस बार भारत में भी 0.9% की हाइक देखी गई है। साथ ही साथ भारत के डिफेंस एक्सपेंडिचर में इस बार सबसे ज्यादा बजट किसको अलॉट किया गया था? हमारे इंडियन नेवी को। दूसरे नंबर पे इंडियन आर्मी, तीसरे नंबर पे आपका सॉरी दूसरे नंबर पे इंडियन एयरफोर्स और तीसरे नंबर पे आपकी इंडियन आर्मी थी। अब हमारी सरकार ये सोच रही है और हमारी फोर्सेस ये सोच रही हैं कि अब हम इंडो पैसिफिक रीजन में इंडियन नेवी की प्रेजेंस को और भी बढ़ाएंगे और इस कारण से ज़्यादा पैसा जो है किसको अलॉट किया गया है, इंडियन नेवी को अलॉट किया गया है।
Next event B R O at the rate sixty three multi dimensional expedition. तो देखिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के लिए उत्तराखंड के जो गवर्नर हैं, जिनका नाम retired lieutenant general Gurmeet Singh है, उनके द्वारा एक जो है आपका मल्टी डायमेंशनल एक्सपेडिशन को लॉन्च किया गया है, जो कि ये मार्क करता है कि अब जो बीआरओ अपनी तिरसठवां स्थापना दिवस इस साल मना रहा है उसके स्मृति पे ये आपका शुरू किया गया है, जो कि सात मई तक चलेगा। और इसमें आपके बहुत सारे जैसे साइक्लोथॉन, रनिंग ना, स्कूबा डाइविंग, ये सभी चीजें शामिल थी। Next event, Indian air force Bagdogra airfield for resumption of civil air operations. Ayush foreign countries के फिगर्स तो नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड की टॉप फाइव जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर कंट्री हैं, जिसकी रिपोर्ट सिपरी ने अभी आपकी लॉन्च की है ना, उनका असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में आप क्रम बताइए। चलिए तो देखिए अभी हमारे इंडियन एयरफोर्स ने और साथ ही साथ हमारे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने एक साथ कार्य करते हुए आपके इस बगडोगरा एयरफील्ड को जो है सिविल एयरक्राफ्ट ऑपरेशन के लिए अब चालू कर दिया है 26 अप्रैल से, जो कि सबसे एक अच्छी बात है। और इसके साथ ही अब आपका सिविल एविएशन इंडस्ट्री में जो है काफ़ी उछाल भी देखा जाएगा। और ये आपका वेस्ट बंगाल की तरफ है। Next event, Hindustan Aeronautics Limited, Bharat Electronics signs deal to make indigenous search and track system for Sukhoi M K thirty I jets. तो अभी हमारे एच ए एल और बी ई एल के द्वारा जो है एक साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की गई है, जिससे कि वो हमारे सुखोई थर्टी एम के आई जेट में आपका इंडिजीनियस स्वदेशी ट्रैक सिस्टम लगा सके, जिसको कि किसी भी आपके रात में या दिन में जो है वो बेहतर तरीके से काम कर सके। और ये जो आपका सिस्टम लगा रहेगा इसमें एक ऐसी प्रकार की टेक्नोलॉजी रहेगी कि वो दुश्मन को काफ़ी आसानी से डिटेक्ट भी कर सकेगा। इसमें आपका television day camera, infrared and laser sensors, single window air to air and air to ground target tracking localisation system रहेगा, जो कि पायलट को और भी सुविधा देगा कि वो अपने टारगेट को आसानी से देखे और उसको डिस्ट्रॉय करे। Next event, seventh Raisina dialogue. मैंने आपको पढ़ाया था अभी और बताया था कि रायसीना डायलॉग का प्रारंभ हो चुका है रायसीना डायलॉग आपकी सात साल पहले से ही अभी नई शुरुआत हुई है, जिसको हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा कंडक्ट किया जाता है और इनके साथ ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन दोनों ही इस आपके रायसीना डायलॉग को कंडक्ट करवाते हैं, जिसमें काफ़ी multi stakeholder cross sectional discussion conduct होती है, जिसमें cabinet ministers, prominent personalities, military leaders, economic leaders सभी भाग लेते हैं। और मैं आप सभी को बार-बार कहता रहता हूं कि आप सभी यूट्यूब में भी जितने भी हमारे प्रोमिनेंट लीडर्स हैं, चाहे वो इकोनॉमी से रिलेटेड हों, मिलिट्री से रिलेटेड हों, सभी की बातें सुना करिए। वो पंद्रह, बीस, तीस मिनट की जो आपकी चर्चा होगी ना, वो आपके लिए, आपके रिटन एग्जाम, रिटर्न तो उतना नहीं कह लूँ, लेकिन आपके इंटरव्यू के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि पढ़ाई का सबसे मेन उद्देश्य ये होता है कि आप इंटेलेक्चुअल बन सको ना। ये नहीं कि सिर्फ आप फैक्ट याद करते चले जा रहे हो कि भैया बस मुझे याद कर लेना है, अपना मैं रिटन एग्जाम क्लियर कर लूँ, मैं नौकरी पा जाऊँ ना। नौकरी पा जाएंगे उसके बाद जो है आपको और भी ज़्यादा चैलेंजेस झेलने पड़ेंगे। तो इसीलिए you have to be a intelligent person, intellectual person. और इंटेलेक्चुअलिटी कहाँ से आती है? जब आप इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटीज़ के किताबें पढ़ें, जब उनके आप स्पीचेस सुनें, जब आप उनके आर्टिकल्स पढ़ें, तभी आपको एक्सपीरियंस आएगा। क्योंकि जीवन बड़ा ही छोटा है ना। आप सोचेंगे मैं खुद अनुभव करके, जो अनुभव करके अनुभव लूंगा, तब इसमें बहुत देर हो जाएगी ना, बाल वाल पक जाएंगे, फिर ऐसे ही गर्मी पड़ रही है। तो इसलिए जो किताबें होती हैं, बुक्स होती हैं, डॉक्यूमेंट्रीज होती हैं, तो उसको आप पढ़िए, सुनिए, देखिए। चलिए बच्चों, next event, eyeing 35,000 crore in export, India's import ban list a good start to tap into foreign markets. चलिए, तो मैं मेडिकल ऑफिसर नहीं हूँ, ठीक है, टूथ वूथ का। और क्या आप सभी पूछ रहे हैं, देखूं। हाँ अनन्या चलेगा, ठीक है, चलेगा, कोई वो ऐसी बात नहीं है। आ, जब आपके मेडिकल में टीथ के पॉइंट्स देखे जाते हैं तो उसमें कुछ पॉइंट्स दिए जाते हैं। आप जो है आपके नियर में कोई भी अगर सरकारी हॉस्पिटल, तो वहां पे जाके आप पूरा एक बॉडी चेकअप करा लो ना, जिससे कि वो आपको बता देंगे कि आपका रेशियो क्या है जाने का।
चलिए, तो यहाँ पर देखिए अभी भारत का जो आपका एक्सपोर्ट डेटा है वो 35,000 करोड़ का हो चुका है, ठीक है, यानी कि 35,000 करोड़ का। और भारत के जो आपके मेजर एक्सपोर्टर्स हैं, भारत कुल 84 कंट्रीज को जो है आपका अपने डिफेंस इक्विपमेंट्स देता है, जिसमें श्रीलंका है, भूटान है, Russia, France, Nepal, Mauritius, Philippines, Saudi Arabia, Ethiopia ना, Egypt, UAE, child, Chile, Spain, Poland, यह भी ये सारे देश आपके शामिल हैं। Okay, according to a Stockholm International Peace Research Organisation, India stands twenty third in a list of twenty fifth largest exporter. तो सिर्फ हम लार्जेस्ट इंपोर्टर नहीं है, India is the second largest importer of the defence armament behind the Saudi Arabia, whereas India is also the twenty third largest defence exporter in the world ना। तो देखिए जब आपका एसएसबी इंटरव्यू होगा तो ये कुछ काफी आपके जो फैक्ट्स हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तभी आप दूसरों को काउंटर कर पाओगे। अगर हम देखें 2017 से 2021 में India's 50% defence export were to Myanmar, followed by Sri Lanka and the Armenia. तो हमने आपका 50% अभी जो गया है उसमें म्यांमार, श्रीलंका और अर्मेनिया दोनों ही देश, तीनों ही देश शामिल हैं। नेक्स्ट इवेंट, और नेक्स्ट इवेंट से बढ़ने से पहले मैं एक बार फिर से बताना चाहूंगा कि अभी हमने फिलीपींस को ब्रह्मोस की डील भी जो उनको दी है, और साथ ही साथ हमने कहा है कि आप हमसे डीओ ड्रोनियर 228 एयरक्राफ्ट भी खरीद सकते हैं, साथ ही साथ पिनाका मिसाइल की भी हमने डील की हुई है। अगला इवेंट आपका India offers additional 500 million after China's muted response to Sri Lanka request. मैंने आप सभी को पढ़ाया था कि श्रीलंका में अभी आपकी इकोनॉमिक क्राइसिस चल रही है और वो काफी कर्ज में डूब चुके हैं। 1800 रुपये लीटर तो वहां पे दूध अभी आपका मिल रहा है, ठीक है, तो बच्चों को जो दूध भी पीना वहां पे मुहाल हो गया है, और इसलिए भारत ने एक बार फिर से श्रीलंका की मदद करते हुए उनको एडिशनल 500 मिलियन यूएस डॉलर की सपोर्ट प्रोवाइड की है। The fresh 500 million additional support by India to Colombo is over the above of 1.5 million credit line offered by the India earlier. Bharat ने पहले 1.5 बिलियन की मदद दी थी, अब फिर 500 मिलियन यूएस डॉलर की मदद उनको दी है। चाइना भी उनको मदद देने वाला था लेकिन कुछ शर्तों पे, लेकिन चाइना से पहले भारत ने इसको लपक लिया। अगला आपका इवेंट है Indian troops to operate made in India armoured combat vehicles in United missions. तो देखिए भारत की तरफ से दो आपके नए आपके व्हीकल्स बनाए गए हैं। एक आपका टाटा के द्वारा बनाया गया है, जिसको जो है यूनाइटेड नेशन मिशन के अबई, अबई में जो है साउथ सूडान में डिप्लॉय किया गया है। और Indian army battalion equipped with indigenously developed state of the art equipment including Q R F V M four armoured personnel carrier, जो आप ये बड़ा वाला देख पा रहे हो ना, इ-, इतनी तो आपकी हाइट भी नहीं होगी। Tata Xenon light vehicles is being deployed for the first time in the Abyei Africa. तो काफ़ी पावरफुल आपके वेपन्स, आपके ये व्हीकल्स होते हैं जो कि हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को प्रोटेक्ट भी करते हैं और किसी भी टेरेन में आसानी से ऑपरेट भी कर पाते हैं। तो ये थे बच्चों आपके कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स जिसको मैंने फर्स्ट April से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ April तक के सभी इवेंट्स को कवर कर दिया है। अब समय आएगा इनके रिवाइज क्वेश्चंस का, तो आप सभी कमर कस के तैयार हो जाइए। आप सभी को करेक्ट आंसर देना है, तभी आपको कुछ खाने पीने को मेरी तरफ से मिलेगा। और सबसे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अपने एसएसबी इंटरव्यू की प्रिपरेशन को और भी बेहतर करने के लिए आप सभी एसएसबी क्रैक एग्जाम के एसएसबी इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स के साथ इनरोल होके अपनी तैयारी को आप बेहतर बना सकोगे। तो आप फटाफट हमारे कोर्सेस में इनरोल होइए। प्रैक्टिस सेट भी हम प्रोवाइड करते हैं, बुक्स भी हम आपको अवेलेबल कराते हैं। इन सभी के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। So the times come for the review question session and the first question is Sariska tiger reserve is located in Himalayas, Aravalli hills, Nilgiri hills या फिर आपका डेक्कन प्लेटू। चलिए बच्चों लगातार क-, कमेंट करते जाइए, क्लास को लाइक और शेयर भी कर दीजिए ना, सिर्फ पढ़ते ना रहिए। लाइक का बटन प्रेस कर देंगे तो कुछ हो नहीं जाएगा। चलिए लगातार बच्चों जुड़े रहिए। And the right answer of this question is option B, that is Aravalli hills. Aravalli hill कहाँ पे आपके राजस्थान की तरफ है ना, और इसी सरिस्का टाइगर रिजर्व में अभी आपका आग भी लग गई थी, जिसको हमारे इंडियन एयरफोर्स के चॉपर्स ने बुझाया था। Air force use which helicopter to put fire off at Sariska tiger reserve? Chinook, Apache, M I seventeen, V five या फिर आपका चेतक।
चलिए बच्चों लगातार आंसर देते रहिए और सभी के आंसर्स भी आने लगे हैं। And the right answer of this question is option C, that is M I seventeen V five helicopter of Indian air force. और इस हेलीकॉप्टर को हमने कहाँ से लिया है? आपके रशिया से लिया हुआ है ना। और अब इंडियन एयरफोर्स तैयारी कर रही है कि आपके Israeli made anti guided missile इस, इसमें जो है हम आपका लगाएंगे। अगला question, who assumed the command of ARTRAC? Lieutenant general S S Mahal, lieutenant general Ajay Kelkar, lieutenant general Vijay Singh या फिर इनमें से कोई नहीं। इनमें से किसने आरट्रैक कमांड की जो है चार्ज ली है? और मैं आपको पढ़ा भी चुका हूं, ठीक है, जो बच्चे रोज कवर करते हैं daily defence current affairs की क्लास। आरट्रैक का मतलब कौन पूछ रहा है? दीपशिता पूछ रही हैं। तो देखिए आर्मी ट्रेनिंग कमांड को आरट्रैक कहते हैं हिंदी आपके शॉर्ट फॉर्म में। And the right answer is option A, lieutenant general S S Mahal assume the charge of the ARTRAC. और ये आप सभी जानते हो कि हमारी जो इंडियन आर्मी है उसकी टोटल सेवन कमांड्स हैं, जिसमें आपकी सिक्स आपकी ऑपरेशनल कमांड है और प्लस वन आपकी एक क्या है, ट्रेनिंग कमांड है। और इसी ट्रेनिंग कमांड का नाम हम क्या कहते हैं, आरट्रैक कमांड कहते हैं, जिसको आर्मी ट्रेनिंग कमांड कहते हैं, जो कि कहाँ पे है बच्चों, हिमाचल प्रदेश के शिमला में है, ठीक है। आर्मी में जाओगे तो आपकी ट्रेनिंग यहाँ पर करवाई जाएगी। Who assumed charge as Deputy Chief of the Naval Staff? Vice Admiral Anil, Vice Admiral Ajay Sahil, Vice Admiral Sanjay Singh, Vice Admiral Sanjay Mahindru. तो हमारे इंडियन नेवी का अभी डिप्टी चीफ कौन बना है, आप सभी को बताना है। सभी क्वेश्चंस के आंसर देने तभी भैया दलिया केक आपको कुछ मिलेगा ना। और सभी के आंसर्स मैं देख भी रहा हूं, जिसका एक भी क्वेश्चन गलत वो तो आपका रेस से बाहर।
And the right answer of this question is option D, that is Vice Admiral Sanjay Mahendru ना, ये आपके 1985 बैच के ऑफिसर हैं, NDA से आपके डिफेंस सर्विसेज कॉलेज स्टाफ से इन्होंने पढ़ाई की हुई है और इन्होंने अभी जो है आपका deputy chief of naval staff की पोस्ट जो है लिया हुआ है। Eighth edition of national level response exercise conducted at where? Kerala, Andhra Pradesh, Goa या फिर आपका महाराष्ट्र। चलिए ईशा, वीनस, संजय, शुभम, अनन्या, दीप, लगातार बच्चों आंसर बताते जाइए। And the right answer of this question is option C. तो देखिए इंडियन कोस्ट गार्ड ने आपके इस नेशनल लेवल पोल्यूशन रिस्पांस को गोवा में कंडक्ट किया। ये दो दिन तक आपका एक कॉन्फ्रेंस चलता रहा जहां पर हमारे डिफेंस सेक्रेटरी भी शामिल थे और इस पर सबसे ज़्यादा जोर दिया गया कि जो हमारी मैरीटाइम बाउंड्री होती है, जो हमारा बीचेस होते हैं, उन उसको हम कैसे सुरक्षित रखें, उसको हम कैसे पोल्यूशन फ्री रखें। और इसलिए पूरे भारत से जितने भी हमारे एनसीसी कैडेट्स हैं उन्होंने आपके इस स्वच्छता अभियान में पार्टिसिपेट भी किया था। और आप सभी जानते हो कि स्वच्छ भारत अभियान भारत सरकार का इस एक सबसे प्रमुख जो है प्रोग्राम भी है, जिसको सबसे पहली बार आपका सेकेंड अक्टूबर 2014 को शुरुआत की गई थी और महात्मा गांधी के 150th बर्थ एनिवर्सरी जो कि आपका 2019 में था, उसमें कहा गया था कि हमको भारत को ओपन डिफिकेशन फ्री करना है, यानी कि खुले ना, खुले से शौच से मुक्त करना है। आप तो कहीं ओपन डिफिके ना डिफिकेशन नहीं करते हो, करोगे तो गलत है, और अगर कोई करेगा तो उसको साफ समझाइए कि भैया घर में रहिए आप सभी। Exercise Jwala Tarani conducted by ENC, that is Eastern Naval Command, Southern Naval Command, Western Naval Command या फिर Southern Army Command. Exercise Jwala Tarani जो कि आपकी एक डोमेस्टिक एक्सरसाइज है, वो किसके द्वारा की गई है? चलिए बच्चों बताइए।
एक्सरसाइज ज्वाला तरणी हमारे किस कमांड ने किया है? और ज्यादातर बच्चों का गलत आंसर आ रहा है। And the right answer is option D, that is Southern Army Command. अरे अभी तो मैं आपको पढ़ा रहा था एक्सरसाइज ज्वाला तरणी। अब देखिए ज्वाला को तो आपने भूल गए, लेकिन तरणी को जो है आपने इंडियन नेवल कमांड से जोड़ दिया, ऐसा गलत है। इंडियन आर्मी की सदर्न आर्मी कमांड के डेजर्ट कोर के द्वारा इस एक्सरसाइज को राजस्थान के पोखरण में कंडक्ट किया गया है, जहां पर हमारी मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री ने पार्टिसिपेट किया था। Okay, Helina is a helicopter, ATGM, gun या फिर आपका शिप। लगातार बच्चों बताइए कि आपका हेलिना इनमें से क्या है। चलिए सभी बच्चों के आंसर्स भी आ रहे हैं, लगातार बच्चे बताते जाइए कि हेलिना इनमें से क्या है। And the correct answer of this question is option B, that is it is a type of a anti tank guided missile of India ना, डेवलप्ड बाय द डीआरडीओ। इस हेलीकॉप्टर की बात करें तो ये आपका कौन सा हेलीकॉप्टर है? ध्रुव है। ये कौन सी मिसाइल है आपकी? हेलिना है, जिसको हम एयर वर्जन कहते हैं। इसी का आपका जो सरफेस वर्जन है उसको हम नाग के नाम से जानते हैं, और ये जो आपकी हेलिना मिसाइल है उसको हम ध्रुव अस्त्र भी कहा करते हैं, जिसको किसने किसके द्वारा बनाया गया है? डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है। इसकी रेंज कितनी है आपकी? 5 किलोमीटर की रेंज है, जो कि किसी भी टैंक को ध्वस्त करने में पूरी तरीके से सक्षम भी है। Chinook has created a flying record by completing a non-stop sortie in India, flying from Jalandhar to Panipat, Jammu to Kashmir, New Delhi to Chennai या फिर चंडीगढ़ टू जोरहट। तो अभी चिनूक हेलीकॉप्टर ने एक आपका रिकॉर्ड बनाया है और कहां से कहां तक फ्लाई करने का, नॉन स्टॉप फ्लाई करने का उन्होंने रिकॉर्ड बनाया है, आप सभी को बताना है।
सभी को आंसर्स बताते जाना है कि इसका आपका राइट आंसर क्या होगा। And the correct answer is option D, that is Chandigarh to Jorhat. अगर मैं आपको इसके बारे में बताऊं तो ये जो आपकी फ्लाइट टेस्टेड करवाया गया था उसको चंडीगढ़ से लेकर जोरहट, जोरहट कहाँ पे आता है आपका, आसाम में आता है। और ये टोटल इसने 1910 किलोमीटर की डिस्टेंस आपकी कवर की है, वो भी कितने समय में, साढ़े सात घंटे में। और जो अगर हम चिनूक की बात कर लें, Chinook it is a type of a military transport helicopter owned by the America's Boeing company ना। ये तो काफ़ी बेहतरीन आपका हेलीकॉप्टर भी है जिसको हमारे इंडियन एयरफोर्स अभी सर्विस में ली हुई है। Which ship of Russia has been sunk? Moscow, Moskva, Taurid या फिर इनमें से कोई नहीं। इनमें से कौन सी शिप रशिया की अभी डूब गई है? लगातार बच्चों बताते जाइए। और अभी आप सभी जान रहे हो कि एक महीने हो चुके हैं रशिया और यूक्रेन के वॉर को होते हुए, और रशिया को सबसे बड़ा धक्का तब लगा था कि जब उनकी शिप बाल्टिक सी में जो है संक हो गई थी। And the right answer of this question is option B, Moskva. ठीक है, तो देखिए मोस्कवा रिवर भी है और मोस्कवा रिवर से जो है इसका नाम मोस्कवा पड़ा है। और ये एक गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर थी जो कि रशिया का था। इसके आपके आर्मामेंट में मिसाइल गिरने से इसमें काफ़ी आग लग गई और फिर इसको बचाया ना जा सका और ये समुद्र में विलीन हो गई। Exercise Konkan Shakti conducted between India and which nation? Qatar, Britain, United Arab Emirate या फिर आपका जापान। एक्सरसाइज कोंकण शक्ति किन दो देशों के बीच आपकी कंडक्ट की जाती है आपको बताना है। चलिए सही कह रहे हैं, ब्लैक सी में आपका मॉस्कोवा गिरी थी, ओके, बाल्टिक में नहीं। बाल्टिक सी में तो हमने पिछले साल आपका रशिया के साथ इंद्र नेवी एक्सरसाइज कंडक्ट किया था, जब उनके इंडियन नेवी की रशियन नेवी की थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फिफ्थ आपकी एनिवर्सरी मनाई जा रही थी। तो इसका आपका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option B, that is United Kingdom. अगर हम कोंकण शक्ति की बात करें तो इस साल भी इसको किया गया है और आपके इस साल कोंकण कोस्ट में इसको किया गया है ना। और अगर हम 2020 की बात, 21 की बात कर लें तो इसको जो है आपका इंग्लिश चैनल में कंडक्ट करवाया गया था और ये भारत और यूके के बीच होने वाली एक नेवल एक्सरसाइज है। चलिए, SIPRI stands for, what is the full form of the SIPRI? इन चारों आप ऑप्शंस को पढ़िए और बताइए कि सिपरी का फुल फॉर्म इनमें से क्या है। And the right answer is option C, that is Stockholm International Peace Research Institute. Okay, ये सिपरी है और सिपरी ने अभी आपकी वर्ल्ड मिलिट्री रिपोर्ट को जारी भी किया है, जिसमें उन्होंने विश्व के तमाम देशों को बताया है कि कौन-कौन से देशों के द्वारा कितना मिलिट्री एक्सपेंडिचर किया जा रहा है। अगला question, where is the headquarter of the SIPRI? Solna, Berlin, Paris या फिर आपका मॉस्को। सिपरी का हेडक्वार्टर इनमें से कहां पर है? इंटरनेशनल नहीं था बच्चों, वो इंटरनेशनल था, ठीक है, अगर आप स्पेलिंग सही से पढ़े होंगे। चलिए बच्चों लगातार बताते जाइए। सिपरी यानी कि Stockholm International Peace Research Institute का हेडक्वार्टर इनमें से कहां पर है? And the right answer of this question is option A, Sweden की एक आपकी स्टॉकहोम की सिटी है सोलना, वहां पर इनका जो है आपका हेडक्वार्टर है। इसको आपको अच्छे से पता होना चाहिए। मिलिट्री पर बेस ये आपकी रिपोर्ट हर साल जारी भी किया करती हैं। अगला question, India sold BrahMos missile to which nation? Philippines, Vietnam, Thailand या फिर आपका जापान। भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल इनमें से किस देश को आपकी बेची है? आप सभी को यह बताना है।
चलिए सभी के लगातार आंसर आ रहे हैं और इस बार तो आप सभी सही आंसर भी दे रहे हो। And the right answer of this question is option A, that is Philippines. तो देखिए Philippines South East Asian country है आपकी और चाइना से काफी परेशान है ना, चाइना से तो सब परेशान है, हम भी परेशान हैं। जो देखिए जो पाकिस्तान और चाइना के बगल में रहेगा वो सभी परेशान रहेंगे, क्योंकि जैसा आपका पड़ोसी रहेगा वैसे ही आपका इन्वायरमेंट रहेगा। और भारत ने अभी हाल ही में आपका फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल सोल्ड की है, यानी कि बेची है। ब्रह्मोस आपकी एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो कि आपके रॉकेट इंजन पर, सॉरी जेट इंजन पर काम करती है। ठीक है, जेट इंजन क्या होता है? एक तरीके का ऐसा इंजन होता है कि जो कम दूरी को काफी जल्दी कम समय में आपका कवर करता है। और ब्रह्मोस की, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो स्पीड होती है वो 2.8 से लेकर 3 मैक तक की होती है। और ब्रह्मोस के सुपरसोनिक वर्जन, हाइपरसोनिक वर्जन पर अभी भारत और रशिया दोनों एक साथ काम कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर हम फिलीपींस की बात करें तो भारत अब उनको जो है पिनाका मिसाइल देने का ऑफर किया हुआ है कि आप इस MBRL system को ले लीजिए। Super Hornet is made by Dassault, Boeing, Airbus या फिर आपका Hindustan Aeronautics Limited. Super Hornet it is a type of a fighter jet. इसको किस कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया है आप सभी को बताना है। और जैसा कि मैंने आपको अभी 2-3 दिन पहले पढ़ाया था कि आपका जो फ्रांस है और अमेरिका है वो इंडियन नेवी के लिए जो है ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो हमारा एयरक्राफ्ट खरीद लें ना। तो सुपर हॉर्नेट ये जो फाइटर जेट है उसको किस कंपनी के द्वारा बनाया गया है? And the right answer is option B, that is Boeing के द्वारा। ठीक है, देखिए बच्चों, इंडियन नेवी को अभी टोटल 57 एयरक्राफ्ट की जरूरत है, जिसमें इंडियन नेवी ने अब ये डिसाइड किया कि पहले हम 26 एयरक्राफ्ट को खरीदेंगे। अब इन एयरक्राफ्ट को कहां पे आपका डिप्लॉय किया जाएगा? आईएनएस विक्रांत पे। कहां पे? आईएनएस विक्रांत पे, जिसका सी ट्रायल आपका चल रहा है। अब जब भी कोई आपकी प्रेस रिलीज किया जाता है ना कि हमको इतना चाहिए, तो विश्व के जितने भी आपकी कंपनीज होती हैं सब एक्टिव हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि उनको जो है उस आपके डील को लेना है। अब 26 विमान है, काफी महंगे भी होते हैं ये, तो इसलिए फ्रांस और आपका अमेरिका, ठीक है, दोनों ही देशों की, एक की डेसॉल्ट और आपकी एक की बोइंग कंपनी सामने आई है। और अमेरिका के द्वारा एफ एटीन सुपर हॉर्नेट को जो है अभी हमारे इंडियन नेवी को दिया गया है। दो आपके फाइटर प्लेन्स भारत में आ भी चुके हैं और वो ट्रायल्स पे हैं। इंडियन नेवी एक बार देख लेगी, अगर ट्रायल सही लगता है तो हम उनको लेंगे, नहीं लगता तो नहीं लेंगे। जैसे मान लीजिए अगर आप बाइक या कार लेने जा रहे हो तो आप भी क्या करते हो, ट्रायल लेते हो ना, राइड लेते हो। तो उसी तरीके से हमारी इंडियन नेवी भी राइड ले रही है। बोलो हिंदुस्तान की जय is the war cry of J K RIF, R R Mahar regiment या फिर Jammu Kashmir light infantry regiment. बोलो हिंदुस्तान की जय इनमें से किस हमारे सेना का युद्ध घोष है, आप सभी को बताना है। और अभी कुछ दिन पहले मैंने इस क्वेश्चन को आपको कवर भी कराया था, आपको बताना है कि बोलो हिंदुस्तान की जय इनमें से किस हमारे रेजिमेंट का युद्ध घोष है। लगातार बच्चों कमेंट करते जाइए। And the right answer of this question is option C, that is Mahar regiment. Mahar regiment का मोटो अगर हम देखें तो यश सिद्धि यानी कि सक्सेस एंड अटेनमेंट। इनका मोटो क्या है, बोलो हिंदुस्तान की जय। रेजिमेंटल सेंटर मध्य प्रदेश के सौगोर में है और ये हमारे भारतीय थल सेना में 1941 से ही एक्टिव हैं। अगला question, world's top military expenditure nation according to SIPRI 2022 report is Russia, India, China, America. World's top military expenditure nation ना, सिपरी 2022 रिपोर्ट के अनुसार इनमें से कौन सा देश है, आप सभी को बताना है। चलिए सभी के आंसर्स आने लगे हैं and the right answer of this question is option D, that is America. ठीक है, तो देखिए 801 मिलियन यूएस डॉलर के मिलिट्री बजट के साथ अमेरिका इस रिपोर्ट पर नंबर वन है। ठीक है, नंबर वन पे कौन है, अमेरिका। दूसरे पर 293 बिलियन यूएस डॉलर के साथ आपका हमारा सबसे प्यारा पड़ोसी चाइना है। तीसरे नंबर पर हम खुद 76.6 यूएस बिलियन डॉलर के साथ हैं और ये रशिया तो आपका पांचवें नंबर पे है। चौथे नंबर पे आपका कौन है, यूके है। ठीक है, तो पांचों देश के नाम आपको पता होने चाहिए।
The Raisina Dialogue is a multilateral conference held annually in Kolkata, New Delhi, Mumbai, Kochi. चलिए पूरे जोश जज्बे के साथ बने रहिए पूरी क्लास में, ठीक है। और एक बार फिर से आप सभी फायर इमोजीज के साथ पूरे कमेंट बॉक्स को भरने की कोशिश करिए। अब देखता हूं कि सबसे ज्यादा कमेंट फायर इमोजीज का कौन करता है, जिससे कि आपके अंदर भी जोश हाई रहे और आप बेहतर तरीके से इस क्लास से ज्यादा से ज्यादा सीख भी सकें। And the right answer of this question is option B, that is Kolkata. ठीक है, कोलकाता जो आपका है, अरे सॉरी न्यू दिल्ली, ठीक है, नई दिल्ली में जो आपका रायसीना डायलॉग, रायसीना डायलॉग मनाया जाता है और इस बार इसका सेवेंथ एडिशन आपके हमारे नई दिल्ली में मनाया जा रहा है, जिसमें विश्व के प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज भी शामिल हैं। तो चलिए एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछ लेता हूं। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बगल में आप जिसको देख रहे हैं ये कौन है? और ऐसा क्वेश्चन मैंने आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे में भी पूछा था, तो फटाफट बच्चों बताइए कि ये कौन है आपकी, ठीक है। हाँ तो वही तो मैं भी पूछ रहा हूँ, मोदी के साथ ये गर्ल नहीं है, ये आपकी लेडी है, कौन है ये? लगातार बच्चों कमेंट करते जाइए और इसी के साथ मैं आगे बढ़ता हूँ। First Indian army officer promoted to the field marshal of the Indian army, air marshal Arjan Singh, field marshal K M Cariappa, field marshal S H F Manekshaw, general Bipin Rawat. बहुत अच्छे ना, हमारे यूरोपियन यूनियन की जो है ये चीफ है, यानी कि प्रेसिडेंट है वहाँ की। चलिए अब आपको बताना है कि हमारी जो इंडियन आर्म फोर्सेस है ना, उसमें सबसे पहली बार फील्ड मार्शल इंडियन आर्मी में किसको बनाया गया था? And the correct answer is option C, that is field marshal S H F Manekshaw. और इनका इस बार जो है one hundred fourth, one hundred fourth या थर्ड आपकी बर्थ एनिवर्सरी थर्ड April 2022 को मनाई गई थी। और ये भारत के जनरल भी रह चुके हैं इंडियन आर्मी के, साथ ही साथ भारत के पहले ऐसे ऑफिसर हैं जिसको फील्ड मार्शल बनाया गया है।
और अगर हम बात कर लें जनरल बिपिन रावत की, लेट जनरल बिपिन रावत सभी लेट हो चुके हैं और ये CDS हैं भारत के पहले, ये भारत के पहले फील्ड मार्शल, ये भारत के दूसरे फील्ड मार्शल और पहले कमांडिंग इन चीफ और air marshal Arjan Singh air force के आपके मार्शल हैं, ठीक है, मार्शल थे, air marshal. Which is the sixth largest submarine under P seventy five? Karanj, Vagsheer, Kirpan या फिर वेला। यानी कि पी सेवेंटी फाइव प्रोजेक्ट के तहत जो स्कॉर्पियन क्लास की छठी पनडुब्बी है उसका नाम क्या है? And the right answer of this question is option B, that is INS Vagsheer, ठीक है। और अभी इसको सी ट्रायल के लिए भेज दिया गया है और ये छठी पनडुब्बी बनकर तैयार हो चुकी है जिसको भारत के द्वारा ही बनाया गया है। Sarmat missile is a nuclear capable cruise missile, submarine launch ballistic missile या फिर इनमें से कोई नहीं। अभी थोड़ी देर पहले जब मैं आपको इवेंट्स कवर करा रहा था तो इनसे रिलेटेड आपको मैंने बताया भी था, आपको बताना कि सरमैट इनमें से किस टाइप की मिसाइल है। लगातार बच्चों क्लास में जुड़ते जाइए, क्लास को लाइक शेयर करिए ना, जिससे कि आप सभी और भी पढ़ सकें। If we see the correct answer of this question, then we find that the option first, that is it is a type of a nuclear capable missile of the Russia, जिसको अभी हाल ही में रशिया के द्वारा टेस्ट फायर किया गया है और उनका ये बताना है कि ये मिसाइल काफ़ी पावरफुल है। वैसे तो है भी, अगर हम इसकी ऑपरेशनल रेंज की बात करें तो ये आपकी 18,000 किलोमीटर की रेंज कवर करती है। स्पीड इसकी आपकी 20.7 मैक की है और ओरिजिन इसका किसका है? रशिया का है। तो रशिया के द्वारा इस पावरफुल मिसाइल को बनाया गया है और इसकी अभी टेस्ट फायरिंग भी की गई है। Recently, Indian Navy signs memorandum of understanding with DRDO, Larsen and Toubro, ISRO या फिर MDL। तो आपको बताना है कि अभी हाल ही में इंडियन नेवी ने MOU किसके साथ साइन किया था। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया भी है।
And the right answer of this question is option B, that is Larsen and Toubro is the company जिसके साथ अभी हमारे इंडियन नेवी ने आपका एक मेमोरेंडम साइन किया है, जिसके तहत जितने भी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के इक्विपमेंट्स बनाए जाएंगे, टेक्निकल इक्विपमेंट्स, अब वो उनकी पूरी सपोर्ट कौन कंपनी इंडियन नेवी को देगी? आपकी लार्सन एंड टुब्रो देगी। और Larsen and Toubro defence manufacture में वर्ल्ड की टॉप 5 कंपनीज में आती हैं, जो कि भारत की कंपनी है। अगला question, army medical corps motto is, AMC का मोटो क्या है? और इन्होंने अभी 258th अपनी बर्थ एनिवर्सरी भी मनाई है। Service before self, सर्वे संतु निरामया, always brave, valour and faith. Deepshita, MOU का मतलब होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, यानी कि समझौता ज्ञापन किसके साथ हस्ताक्षरित किया गया है। समझ में आया? चलिए सभी के आंसर्स आने लगे हैं and the right answer is obviously the option B. इन्होंने 258th एनिवर्सरी अपनी 3 अप्रैल को मनाई है, ठीक है। Solomon Island is located on Indian Ocean, Pacific Ocean, Arctic Ocean या फिर इनमें से कोई नहीं। फटाफट बच्चों बताइए सोलोमन आइलैंड इनमें से कहां पर आपका लोकेटेड है। और अभी ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि चाइना ने सोलोमन के साथ जो एक डील कर ली, अब वहां पर जो है उनकी नेवी रहेगी और इससे सबसे ज्यादा खतरा किसको रहेगा? ऑस्ट्रेलिया से रहेगा। अब तो मैं आपको हिंट भी दे चुका हूं, अब फटाफट बताइए कि सोलोमन आइलैंड आपका कहां पर लोकेटेड है। And the correct answer is option B, that is Pacific Ocean. तो देख लीजिए ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, इधर ही तरफ आपका कहीं न्यूजीलैंड, आ, ये है आपका न्यूजीलैंड, ओके, ये आपका सोलोमन आपका आइलैंड है, जहां पर अब चाइना अपनी नेवी डिप्लॉय करेगी तो पैसिफिक ओशन में सबसे ज्यादा खतरा किसको हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया को हो जाएगा, ठीक है। और कोई भी देश नहीं चाहता है कि उनके पास कोई दूसरा बड़ा देश जो है अपनी नेवी डिप्लॉय करे। The ninth edition of the India Kyrgyzstan Joint Special Forces Exercise was conducted at, यानी कि आईएनएस खंजर कहाँ पर हुई है? बाकलो, रानीखेत, पुणे, झांसी।
लगातार बच्चों बताते रहिए कि इंडिया किर्गिस्तान के बीच जो अभी इसी अप्रैल में आपकी नाइन्थ एडिशन वाली एक्सरसाइज कंडक्ट हुई है वो कहाँ पर हुई थी? And the right answer of this question is option A, that is Bakloh आपके हिमाचल प्रदेश में। और ये एक्सरसाइज में दोनों देशों की स्पेशल फोर्सेस शामिल होती हैं। National Maritime Day observed on fifth, sixth, seventh, eighth April. National Maritime Day कब ऑब्जर्व होता है? और इसीलिए जो है अभी हमने हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड ने प्रोग्राम भी किया था, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन अभी मैंने आपको कवर भी कराया था। So the correct answer of this question is option A. On every year on 5th April, this National Maritime Day is observed throughout the world. Next question is, Wing Commander rank of Air Force is equivalent to which rank of Indian Navy? Commander, Lieutenant, Admiral, Captain. So you have to tell that which rank of Indian, uh, which rank of, uh, Indian Navy is equivalent to the Wing Commander rank of the Air Force. And the right answer of this question is option A, that is Commander. तो देखिए, अगर मैं बात करूं इंडियन एयर फोर्स की विंग कमांडर की पोस्ट को, ठीक है, तो वो हमारे इंडियन आर्मी के लेफ्टिनेंट कर्नल की पोस्ट के इक्विवेलेंट माना जाता है। अगर नेवी में देख ले तो वो आपके कमांडर पोस्ट के इक्विवेलेंट माना जाता है, जिसको आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। कहाँ गया ये, ए ये, ठीक है। चलिए, HSTDV stands for hypersonic technology vehicle, hypersonic technology demonstrator vehicle, hypersonic technology detonator vehicle, या फिर इनमें से कोई नहीं। HSTDV एक आपकी टेक्नोलॉजी होती है ना, तो उसका फुल फॉर्म क्या है आप सभी को बताना है।
चलिए बच्चों लगातार बताते जाइए, ठीक है, क्लास में जुड़ते भी जाइए। क्वेश्चंस आपके रिव्यू क्वेश्चंस लगातार चलते चले जा रहे हैं, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है और पूरे अप्रैल मंथ का हम जो है करंट अफेयर जो है कवर कर रहे हैं। और इसी के साथ अगर हम इसका करेक्ट आंसर देखें तो हम ये पाते हैं कि option B that is hypersonic technology demonstrator vehicle stand for the HSTDV, ठीक है, जिसको डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है और ये आपका एक फ्लाइंग व्हीकल है। INS Arighaat is a nuclear powered submarine, diesel power destroyer या फिर आपका सेलिंग शिप। आईएनएस अरिघट इनमें से क्या है? और काफी आपका सबसे मोस्ट अवेटेड प्रोजेक्ट है हमारे इंडियन नेवी का, तो आपको बताना है कि आईएनएस अरिघट इनमें से क्या है। चलिए बच्चों पूरे जोश के साथ सभी आंसर देते रहिए। And the right answer of this question is option A. Bharat की दूसरी आपकी जो न्यूक्लियर पावर सबमरीन बनेगी उसका नाम क्या रहेगा? आईएनएस अरिघट रहेगा। इस पर काम आपका चल भी रहा है और कहा तो ये जा रहा है दिसंबर 2022 के अंत तक इसको कमीशन करवा लिया जाएगा, देखते हैं। Joint exercise between India and Japan is called Shinyu Maitri, SLINEX, Indra या फिर युद्धाभ्यास। भारत और जापान के बीच होने वाली एक्सरसाइज का इनमें से नाम क्या है? शिन्यू मैत्री, स्लिनेक्स, इंद्र या फिर आपका युद्ध अभ्यास। और अगर हम इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देखें तो हम ये पाते हैं कि option A is the right answer. SLINEX हम किसके साथ करते हैं? श्रीलंका के साथ। इंद्र आपका रशिया के साथ, युद्ध अभ्यास आपके अमेरिका के साथ। ठीक है, तो एक क्वेश्चन से आपने चार चीजें जान ली। और आप सभी को मैं बताना चाहूंगा कि अपने एसएसबी इंटरव्यू की प्रिपरेशन को और भी बेहतर करने के लिए आप सभी एसएसबी इंटरव्यू के ऑनलाइन कोर्स में एनरोल होकर अपने तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं, जहां पर आपको डे फर्स्ट से लेकर डे फिफ्थ तक के सभी testing procedure daily live classes के थ्रू हमारी एक्सपीरियंस फैकल्टी आपको पढ़ाती हैं और आप एक बेहतर नॉलेज, गाइडेंस, ट्रेनिंग लेके अपने इंटरव्यू में रिकमेंडेशन भी ले पाओगे। तो फटाफट आप कोर्स से इनरोल होइए, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव को भी इन सभी कोर्सेज के बारे में शेयर करते रहिए। So the times come for the question of the day. चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे, तो अब मैं आपको क्वेश्चन ऑफ द डे दे देता हूं, ठीक है। यहां पर आपको गन को तो आइडेंटिफाई नहीं करना है, लेकिन आपको ये बताना है कि अस्त्र मार्क वन ए जिसका नाम है ना, उसकी डेवलपर कौन है, उसकी डेवलपर ऑर्गेनाइजेशन कौन है, ये आपको बताना है। साथ ही साथ आपको इस मिसाइल का जो है रेंज भी बताना है ना। तो ये आपका आज का क्वेश्चन ऑफ द डे रहेगा। अस्त्र मार्क वन ए के बारे में आपको पूरी तरीके से जानकारी लेके आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। और जब मैं नेक्स्ट क्लास में यानी कि मंडे को आऊंगा तो इनसे रिलेटेड मैं क्वेश्चंस भी देखूंगा। और before you wind up I want to tell that these are the courses which are providing by the SSB crack exam like NDA, CDS, MNS and many others. Bundles and test series of all the courses are available in a very affordable price. तो आप इनको ले सकते हैं घर बैठे, आप 24/7 आर अप्रोच के साथ जो है बेहतर तैयारी कर पाएंगे। आप इस क्लास की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे ब्लॉग और टेलीग्राम चैनल पर चले जाइए, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, जहां पर आप एक अच्छी तैयारी कर पाओगे। ऐसे बच्चे जो हमारे कोर्सेज में एनरोल होना चाहते हैं वो इस वॉरियर टेन कोड का इस्तेमाल करिए, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलेगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद and wish you all the best.